सो हाय गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल TechBillGates पे। गाइस आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे विंडोज़ इलेवन में Audacity app को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, चाहे विंडोज़ टेन हो, विंडोज़ इलेवन हो या फिर विंडोज़ सेवन हो या विंडोज़ एट हो, मतलब अदरवाइज़ आपके पास कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, चाहे आपके पास मैक हो या लिनक्स हो, मैं आपको हर एक तरीके से बताने वाला हूं कि आप कैसे ऑडेसिटी को फ्री में और अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं डेस्कटॉप में और डाउनलोड करते हैं Audacity app को। ऑडेसिटी क्या है? ऑडेसिटी एक तरह का ओपन सोर्स एक सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से हम अपनी रिकॉर्ड की गई हुई ऑडियो को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं एंड उसकी नॉइज़ को हम एकदम से रिमूव कर सकते हैं एंड कह सकते हैं कि हम एक तरह से अपनी वॉइस को, जो अपनी रिकॉर्डिंग को स्मूथ एंड ईजी तरीके से, अच्छी तरह से, एकदम ब्रॉडकास्ट की तरह से अच्छे से बना सकते हैं और उसे यूट्यूब पर या फिर किसी अदर प्लेटफॉर्म पर पब्लिश भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर चलते हैं अपने डेस्कटॉप में और देखते हैं कि आप कैसे विंडोज़ इलेवन में ऑडेसिटी को डाउनलोड करेंगे। ये जो आप मेरी वॉइस सुन रहे हैं ये मैंने फ़ोन से रिकॉर्ड की है और इसमें बहुत सी मतलब नॉइस आ रही है, लेकिन मैंने Audacity app के थ्रू इसमें थोड़ी बहुत नॉइस को कैंसिल किया है, तो आप तो जो मेरी आवाज़ है आपको थोड़ी बहुत क्लियर सुनाई दे रही होगी। तो सबसे पहले जाएंगे हम गूगल में। गूगल में जाने के बाद आपको टाइप करना है ऑडेसिटी डॉट कॉम, या फिर आप ऑडेसिटी लिखेंगे तब भी काम चल जाएगा। उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट नज़र आएगी जिसमें लिखा है Audacity free open source cross platform audio software. मतलब ये हर एक प्लेटफॉर्म पर रन करेगा, चाहे आपके पास लिनक्स हो या फिर आपके पास मैकबुक हो या फिर आपके पास विंडोज़ हो या आपके पास क्रोमबुक हो, किसी भी ऐप पर या किसी भी फ़ोन पर, किसी भी चीज़ पर, किसी भी डिवाइस पर, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पर, हर एक तरह की मतलब किसी भी किसी भी डिवाइस पर रन कर जाएगा स्मूथली से, चाहे आपके लैपटॉप में वन जी बी की रैम हो या फिर आपके लैपटॉप में टू जी बी की रैम हो। इस ऑडेसिटी को इस तरह से बनाया गया है कि आप किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पर, किसी भी लो से लो ऑपरेटिंग सिस्टम पर, लो से लो रिक्वायरमेंट पर, जो आपकी कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट बहुत से लो है, जैसे कि आपके पास वन जी बी की रैम है या पाँच सौ एम बी की मतलब रैम है, तब भी ये स्मूथली काम करेगा। इसमें आपको किसी आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस पर हम क्लिक करेंगे, जहाँ लिखा है ऑडेसिटी, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा और यहाँ पर लिखा आएगा डाउनलोड ऑडेसिटी और यहाँ पर आपको तीन चीज़ें दिख जाएंगी। यहाँ पर फर्स्ट में लिखा है विंडोज़, दूसरे में है मैक, तीसरे में लिनक्स। ये तीन तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है। तो अगर आप मैक हैं तो आपको मैक पे क्लिक करना है, अगर आप विंडोज़ हैं तो आपको विंडोज़ पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो Audacity app आपके विंडोज़ इलेवन में या आपके मैक में या फिर जो भी आपका सिस्टम है उसमें डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको इसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको दो चार स्टेप करने पड़ेंगे जिसकी मदद से आप अपनी वॉइस की रिकॉर्डिंग को अच्छे से स्मूथली से नॉइज़ को, बैकग्राउंड को एकदम से इजीली से हटा सकेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे और देखते हैं कि आप कैसे ऑडेसिटी के ऐप के थ्रू अपनी वॉइस को क्लियर करेंगे।
सो गाइस, सबसे पहले हम अपनी Audacity app को इंस्टॉल करेंगे एंड फिर उसके बाद हम Audacity app के द्वारा अपनी वॉइस रिकॉर्ड की गई वॉइस को, नॉइज़ को रिमूव करेंगे और देखेंगे कि आप कैसे अपनी नॉइज़ को अपने मतलब वॉइस से कैसे हटा सकते हैं। तो चलिए Audacity app को इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद Audacity app का यूज़ कैसे करते हैं इसके बारे में देखेंगे।